आज हमारे साथ में संजय शुक्ला जी हैं और वो हाई कोर्ट के वकील हैं और हाई कोर्ट के पैनल पे एमिकस क्यूरी यानी हाई कोर्ट के पैनल के वादमित्र अधिवक्ता भी हैं और इन्होंने गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर से लेकर के सेंट्रल गवर्नमेंट तक की चीज़ों को देखा है और वकालत में एक, एक एक्सटेंडिंग कैरियर आपकी है और एक अच्छी वकालत की ट्रेनिंग आप देते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि तमाम नए अधिवक्ता या जो विधि के छात्र हैं जो वकालत में आना चाहते हैं वो संजय शुक्ला के आशीर्वाद लें और संजय शुक्ला जी जो बता रहे हैं उसको अपने जीवन में ग्रहण करते हुए और वकालत के फील्ड में आए ताकि उनको एक नई ऊंचाई मिले। तो अब आपके सामने संजय शुक्ला जी हैं। संजय शुक्ला जी, आप बताएं कि एक नए अधिवक्ता वकालत में आने से पहले और वकालत में आ जाने के बाद कैसे और किस तरह से वकालत की शुरुआत करें और उसमें कैसे रहें ताकि तमाम चैलेंजेस से बच करके अपने कैरियर को एक्सटेंडिंग कैरियर बनाने में और एक सफल वकील बनने में सफलता प्राप्त कर सकें।
धन्यवाद सज्जा जी, अ, आपने मुझे मौका दिया, इसके लिए पहले ही आभार। अ, मैं जो कहना चाहता हूँ, अ, किसी भी चीज़ में अगर आपको बढ़ना है तो जैसे अर्जुन ने लक्ष्य बांधा था मछली का, तो उन्होंने केवल आंख देखी थी। तो डेडिकेशन, डिवोशन, डिटर्मिनेशन आपका उसी पे केंद्रित होना चाहिए। अगर हम अधिवक्ता व्यवसाय में आए हैं तो हमको क्लाइंट जो भी हमारे पास वा-, वादकारी आ रहा है उसकी पूरी पीड़ाओं को समझना होगा, स्टडी करना होगा और उसको अपने ऊपर लेना होगा कि मैं उस स्थान पे होता तो मैं क्या करता, क्या परिस्थिति होती। जब हम उस कहानी को, उसकी पूरी कहानी को कंठस्थ कर लेंगे, समझ लेंगे और खुद व्यक्त कर लेंगे तो हमारे लिए आसानी होगी जुडिशरी को भी समझाने में, क्लाइंट का भी देखने, क्लाइंट को भी समझाने में और अपनी बात सही ढंग से प्रस्तुति कर, करने में। क्योंकि माननीय न्यायालय में भी आपसे जो वाद प्रतिवाद होता है, जिरह होती है, तो जो प्रति प्रश्न, प्रश्न प्रति प्रश्न आते हैं तो उनमें वही जो आपने स्टोरी को आत्मसात किया होता है वो जब आप एक एक बिंदु, अ, आप बताते हैं तो माननीय कोर्ट भी संतुष्ट होता है और आपके पक्ष में निर्णय होने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। उसमें एक और चीज़ हमको देखनी होती है कि अगर क्रिमिनल लाइन की बात करें तो हमको मौके का मुआयना जरूर करना, इंसिडेंट जहाँ पे हुआ, प्लेस ऑफ इंसिडेंट से बहुत चीज़ें वैल्यू करती है। तो घटना स्थल को देखना चाहिए, वहाँ पे देखना चाहिए कैसे क्या है और क्या चीज़ें उसमें कमियां हैं, क्या चीज़ें हम बचाव कर सकते हैं, किन चीज़ों को हम सही ढंग से प्रस्तुत करके माननीय कोर्ट को संतुष्ट कर सकते हैं, उसके प्रश्न प्रतिपक्ष को संतुष्ट कर सकते हैं और अपने क्लाइंट के पक्ष में रिजल्ट ला सकते हैं। जहाँ तक एमिकस क्यूरी का सवाल है, ये कहा जाता है कि तब तक व्यक्ति दोषी नहीं है जब तक अंतिम रूप से उसको सजा न मिल जाए। तो एमिकस क्यूरी में हम मेरे पास जो पोर्टफोलियो है वो सात साल से जिनकी फांसी तक की सजाएं हुई हैं honourable high court Lucknow bench में, उनकी हमको अपील जिनके जिनके परिजन या संबंधी उनका मुकदमा लड़ने की हैसियत नहीं रखते हैं या किन्हीं अन्य कारणों से रखना नहीं चाहते हैं, तो ऐसे लोग जो पीड़ा झेल रहे हैं, जेल में निरुद्ध हैं और उनकी आवाज़ को उठाने वाला नहीं है, तो उनकी फाइल हमको मिलती। उसमें भी हमारा इंटरेस्ट होता है कि मैं जेल में जाऊं, उनको बात करूं, उनसे क्लाइंट से जो भी वहाँ कैदी बंद है जिनकी हमको केस मिला हुआ है, जेल में जाऊं, उनसे पूछूं कहाँ जाऊं, क्या कि कैसे हम उनको बचा सकते हैं, वास्तविकता क्या है, सत्य के किनारे तक हमको पहुंचने का प्रयास करना चाहिए। और जब सत्य के किनारे तक हम पहुंचेंगे तो निश्चित रूप से हमको आ, आ, क्या नाम अपने जो न्याय का हमारा उद्देश्य है हम सफल होंगे और हमारे आ, जो भी हमारा क्या नाम वादकारी होगा, जो भी हमारा क्लाइंट होगा, जो भी वो होगा, उसको हम यथेष्ट न्यायिक सहयोग दे दें।
अच्छा, ज़्यादातर आपकी एक बात मैं सुनते रहता हूँ कि आप जस्टिस शमीम अहमद जो हाई कोर्ट लखनऊ बेंच में है, आप उनकी बात को कोट करते रहते हैं कि सत्य के करीब मुकदमे को लाना, इसका क्या अर्थ है? ज़्यादातर लोग इसमें कंफ्यूज रहते हैं। आपने भी कई बार इस बात को कोट किया है, ज़रा सा इसको आप एक्सप्लेन करें।
जस्टिस शमीम अहमद को जो मैंने देखा वो प्रैक्टिकल जज हैं, तो न्याय को में वो हमको ये भी बताते हैं कि आपको ये धाराएं, ये सेक्शंस, ये एविडेंस इस पॉइंट से आप लगा के अपनी बात को कहें। इस पे वो हमको एडजस्टमेंट दे देते हैं, डेट्स दे देते हैं कि आप अगली बार जब आना तो इस तैयारी के साथ आना, क्योंकि हमारे कहने का वे ऑफ प्रेजेंटेशन कहीं पर भिन्न होता है जो हम माननीय कोर्ट को संतुष्ट नहीं कर पाते हैं। और जो भी घटना है उसको हमको जब तक सुनेंगे समझेंगे नहीं तब तक हम कोर्ट को कैसे समझाएंगे। तो उनका यही कहना था कि झूठ कुछ नहीं है, हम जिसको लोग नहीं समझ रहे हैं, जिस पर विश्वास नहीं कर रहे हैं, उसको हम सत्य तक, मतलब असलियत ये है, ये हम बताएंगे कि ऐसा नहीं ऐसा है। कई बार मुझसे लोग टेलीफोन पे बात करते हैं, घटनाक्रम बताते हैं और मैं उसको अपने ऊपर जोड़ के कि मैं होता तो कैसा होता, वो दूरियां क्या थी, कहाँ पे था, क्या आपस में रिश्ते हैं, कौन आदमी ऐसी घटनाएं कर सकता है, तो पता लगा कि दोषी कोई और है। एक और किसी और पे दोष लग जाता है। ऐसी कहावतें भी हैं जो यहाँ पे मुंह से नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन जिन लोगों ने अपराध नहीं किए हैं उनको दोषारोपित होते हैं और जो दोषी होता है वो अपने हिसाब से मस्त घूम रहा होता है। तो दोषी को तो हम नहीं ढूंढ पाएंगे, लेकिन जो निर्दोष फंसा है उसको हम दोषमुक्त कराने का शत प्रतिशत प्रयास करेंगे।
अच्छा, और नए अधिवक्ता जो वकालत में आना चाहते हैं या विधि के छात्र जो हैं वो वकालत में आना चाहते हैं, आपके अनुभव के हिसाब से वो किस तरह से इसमें आए और कैसे उनके आने की क्या प्रक्रिया रहनी चाहिए?
जो नए अधिवक्ता व्यवसाय में जो मैंने यहाँ देखा लखनऊ में हाई कोर्ट में, तो जो भी बच्चे आ रहे हैं सौ में से निन्यानवे उसके ऊपर डेडिकेटेड नहीं है, डिवोटेड नहीं। अगर हम कुछ नहीं कर सकते, जैसे हम क्रिकेट खेलते हैं तो क्रिकेट में बॉलिंग, बैटिंग और फील्डिंग तीन चीजें मेन होती हैं। तो अगर हम बॉलिंग और बैटिंग अच्छी नहीं कर पाते तो फील्डिंग तो कर सकते हैं हम। कम से कम अगर हमारे सीनियर ये कह रहा है कि आप दस बजे कोर्ट में चैम्बर में आ जाइए, तो दस बजे तो हम आ सकते हैं। थोड़ा तेज चल लेंगे, थोड़ा जल्दी उठ लेंगे, थोड़ा जल्दी अपना दैनिक क्रिया निपटा लेंगे, लेकिन उसके प्रति हमारे जो नए स्टूडेंट्स हैं निन्यानवे परसेंट हमको डिवोटेड नहीं लगे। फिर हर चीज किसी को नहीं आती है, हमको सीखनी पड़ती है। जो भी सीनियर कह रहा है, हर चीज तो आप ठीक नहीं हो सकते, लेकिन जो बातें वो कह रहा कह रहे हैं आपके सीनियर, उनको आपको मानना चाहिए। उनकी कोई अगर वो डांट भी रहे हैं तो आपके भले के ही लिए कह रहे हैं। गुर कुम्हार शिष कुंभ, गुर कुम्हार होता है वो और शिष कुंभ होता है, ऊपर से थपथपाता है, ऊपर से ठोकता है, नीचे से थपथपाता है। तो अगर उस भावना को हम समझ लेंगे कि हमारे सीनियर हमारे भले के लिए डांट रहे हैं, जैसे जो आपसे मुझसे बात कर रहे हैं, मुझे गर्व है, है कि भारत के सर्व प्रसिद्ध अधिवक्ता माननीय आदरणीय परम पूज्य राम जेठमलानी सर के अधीन आपने उनके एसोसिएट रहे हैं और उनके डांट मार हर को सहा है। तो आज उसी का परिणाम है कि आप उस चीजों से घिस के और आज तरस तराश के आज आप यहाँ के उच्च न्यायालय के शिखर पे आप बैठे हुए हैं। आपकी क्षमताओं पे कोई उंगली नहीं उठा सकता, लेकिन वहां जो तराशे गए हैं, जिस तरीके से आप तराशे गए हैं, आज का कोई हमारा न्यूली कमर उसको बर्दाश्त ही नहीं करना चाहता, उसको व्यक्तिगत ले लेता है अपनी ईगो। तो पहले हमें अपनी ईगो को तोड़ना होगा। हमारे
अच्छा, दूसरी चीज ये है कि वकालत में ड्राफ्टिंग का बड़ा एक इशू है नए लड़कों में, पुराने लड़कों में, और ख़ास तौर से डेली आप कोर्ट में देखते हैं, हम भी कोर्ट में देखते हैं, प्रेयर क्लास कहीं गलत हो जाती है, कहीं एप्लीकेशंस में हो जाता है, कहीं इवेंट में कनेक्टिविटी नहीं हो पाती है। तो मेरा जैसे कई लड़के ये सवाल करते हैं कि ड्राफ्टिंग कैसे की जाए, और ड्राफ्टिंग के बारे में आपका बहुत वास्ट एक्सपीरियंस है, इंग्लिश भी बहुत अच्छी है आपकी, और law में इंग्लिश की ड्राफ्टिंग में तो वर्ड और उसकी मीनिंग्स बड़ा इम्पोर्टेंट है। हालांकि लोगों का ये मानना है कि आपकी ड्राफ्टिंग से जो ऑनरेबल जज है या ऑनरेबल जजेस हैं वो आपकी बात समझ जाए, लेकिन फिर भी ड्राफ्टिंग एक स्किल है। तो हम चाहते हैं कि आपने ड्राफ्टिंग बहुत अच्छे ढंग से सीखी है और लोगों को बताते भी हैं, तो नए बच्चे ड्राफ्टिंग कैसे शुरू करें इसके बारे में बताएं और इस पे थोड़ा सा प्रकाश डालें।
जो पहला शब्द मैंने कहा था कि आप उसके पर डिवोटेड होइए, हर चीज किसी को नहीं आती है, करत करत अभ्यास के जड़मत हो सुजान। तो इसमें सबसे अच्छी बात है कि हमारे पास टाइम होता है। मैंने एक बार लिखा, उसको फिर सीरियलाइज किया कि क्या चीज पहले लिखनी चाहिए, क्या बाद में लिखनी चाहिए, उसकी क्रमबद्धता को देखा कि उसको फिर सेट किया, फिर किसी अपने साथी को दिखा दिया कि ऐसा क्या किया जाए, क्या उसने कहा कि कुछ वर्ड्स चाहिए, कुछ वर्ड्स तो हमारे हो, सिंपल हो, लीगल हो और सामने वाला उसको समझ सके। आ, ऊपर कभी-कभी हम लोग ऐसे वर्ड्स डाल देते हैं, हमारे सीनियर advocate जो यहाँ पे हैं वो वर्ड्स वो यूज करके ऑनरेबल कोर्ट को अपनी योग्यता दिखाना चाहते हैं, वो मुझे उचित नहीं लगता। शब्द ग्राह्य होने चाहिए, सामने वाले के समझ में आने चाहिए और हमारा वादकारी भी जो हमारे पास क्लाइंट आया है वो भी समझे कि आखिर इसका आशय क्या है। तो बहुत ज्यादा वो शब्द अप्रचलित शब्दों को का प्रयोग मुझे अच्छा नहीं लगता। हाँ, क्रमबद्धता होनी चाहिए, कहने का तरीका होना चाहिए। हाँ, अगर उसका कोई लैंडमार्क जजमेंट आ रहा हो, आजकल बहुत आसान है। गुरु शिष्य की परंपरा इसीलिए थोड़ी टूट भी रही है कि आप जो कहीं ना देखें अपनी बात को लिख दें, गूगल से आ सकता है, ए आई अप्रोच से आ सकता है, तो ये चीजें आ गई हैं। लेकिन उसके बाद भी आप किसी की सलाह ले लेंगे, भले ही आपका साथी हो, आपका जूनियर हो, आप जूनियर सीनियर हो, कोई भी हो, साथी का महत्व होता है, आप उसे सलाह ले लें और चार छह बार उसको तैयार करके अंतिम रूप से स्वयं संतुष्ट हो जाएं, तभी वो ड्राफ्टिंग पूरी हुई। तो आप उसके लिए टाइम के नहीं, आप डे नाइट लगा दीजिए, लेकिन ड्राफ्ट के लिए आप टाइम दें और जब किसी को दिखा लें और जब वो उस पर कोई क्वेश्चन न उठा सके तभी आप ड्राफ्टिंग अपनी प्रस्तुत करें। हाँ, यदि बहुत जल्दी है तो फिर इन्हीं बातों को समय को देखते हुए समय सीमा के हिसाब से आप उसको तैयार करके सबमिट करिए, प्रस्तुत करिए। अगर कोई दूसरा उस उतने समय में कर सकता है तो आप भी कोशिश करें कि हम भी कर देंगे।
अच्छा शुक्ला जी, कॉलेज के लाइफ में जो किताबें पढ़ी जाती हैं उसका यूज जब आप वकालत में आते हैं तो उसका यूज किस तरह से करते हैं, एक बड़ा इम्पोर्टेंट मुझे लगता है कि इसके बारे में आपसे जानना चाहिए कि कॉलेज की पढ़ाई को लेकर के और कॉलेज की पढ़ाई का यहाँ पे इस्तेमाल को लेकर के किस तरह से चीज़ें यूज में आती हैं, उसके बारे में आपका व्यू क्या है?
देखिए, कॉलेज की जो पढ़ाई होती है, तो पढ़ाई में पहली बात तो हमको स्टडी करनी चाहिए और सबसे बड़ी जो चीज़ है, हंड्रेड परसेंट अपनी प्रेजेंस क्लास में होनी चाहिए। वो चीज़ें हमको याद रहती हैं, किताब की पढ़ाई हम भूल जाते हैं। आपस में ग्रुप डिस्कशन होना चाहिए, आपस में बातचीत होनी चाहिए और चर्चा।
नहीं, जैसा कि हम देख रहे हैं सोशल मीडिया के दौर में आदमी चार लोग यहीं पे बैठे रहते हैं और चारों लोग अपनी मोबाइल चलाते रहते हैं। यहाँ चैम्बर में भी लॉयर्स बैठे रहते हैं और उनसे डिस्कशन करिए तो उनका ज़्यादातर काम जो है मोबाइल पे चलता रहता है।
हम्म तो
तो जो आप कह रहे हैं उसकी डिफिशियंसी और गुणवत्ता पे कैसे ये चीज़ें आएँगी जो कॉलेज और हमारा जो क्वेश्चन है कि कॉलेज की किताबों को पढ़ने में और वकालत की लाइफ में दोनों में क्या डिफरेंट है और क्या रेलेवेंसी दोनों की है, उस पे प्रकाश विस्तृत जानना चाहता हूँ।
हम्म, देखिए हम्म मैं आपकी बात को जितना समझ पाया हूँ, सबसे बड़ी चीज़ है टारगेट ओरिएंटेशन। अगर हम लक्ष्य के प्रति सचेष्ट होंगे, अब लक्ष्य तो हमारा मोबाइल देखने में है, तो ऐसे लोगों को ऑड मैन आउट, आप उन्हीं की चर्चा करें, उनको थोड़ी देर में कहते हैं कि जरा हम कुछ बात कर रहे हैं, आप चर्चा इसमें करें, नहीं तो भैया प्लीज़ हमारा डिस्टर्बेंस हो रहा है। तो आपको कहीं पर डेडलाइन खड़ी करनी पड़ेगी, तभी आप लक्ष्य तक पहुंच जाएंगे। ऐसा शाम को आप खाली यहाँ चले जाएंगे ना आपके आप लक्ष्य में पूरे होंगे ना जेब आपकी कुछ पा पाएगी। तो आपको डेडिकेशन, डिवोशन होना चाहिए, टारगेट ओरिएंटेशन होना चाहिए। और जो आपको नहीं मालूम है, मान लो कॉलेज लाइफ में मैंने बुक्स नहीं पढ़ी है, तो आज किसने मना किया है? आपने कुछ पूछा, मुझे नहीं भी मालूम है, बुक्स तक नहीं पहुंच पा रहा, गूगल से वो चीज़ डालूंगा, पढ़ के कुछ बता दूंगा, बाद में उसको स्टडी कर लूंगा, और कल सुबह जब आपके पास आऊंगा तो मैं परफेक्ट तो नहीं, लेकिन नियर अबाउट परफेक्ट होऊंगा और आपको कहीं ना कहीं हमसे संतुष्ट होंगे। तो ये न्यू कमर्स को इस चीज़ का भी ध्यान रखना चाहिए कि उनको भले ही कुछ ना आता हो, लेकिन कल सुबह तब होगा जब वो जान जाएंगे। तो
अच्छा, कुछ लोगों का बहाना ये है कि शिक्षा बहुत महंगी हो रही है, शिक्षा बहुत महंगी हो रही है। हालांकि हमारी ओपिनियन ये है कि Harvard University, Cambridge University, Oxford University, California University, even though Cairo जो अरबी की सबसे बड़ी कदीम यूनिवर्सिटी है, इजिप्ट में है, मिस्र में काहिरा यूनिवर्सिटी, और दिल्ली के तमाम ऐसे प्रोफेसर्स हैं जिनका यूट्यूब चैनल है और जेएनयू वगैरह के भी तमाम स्टूडेंट ऐसे हैं जो यूट्यूब के पे काम करते हैं। तो मेरा ये मानना है कि जब हम और आप एजुकेशन ले रहे थे तब आपको टेक्स्ट बुक और टीचर के सिवा कोई और नहीं था जो आपको टीच कर सके या बता सके।
आज की स्थिति में एजुकेशन महँगा कहाँ है शुक्ला जी, आपसे जानना चाहता हूँ, क्योंकि आप 83 के ला हैं और हम 82 में पैदा हुए हैं, तो दोनों में मैं ज़रा सा अंतर समझना चाह रहा हूँ इस बात को लेके कि आज का दौर ये है कि एजुकेशन आपके मोबाइल और घर पे 24 घंटा मौजूद है, सिर्फ आपको उस पे एक बटन क्लिक करना है और हार्वर्ड और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर आपके सामने यूट्यूब पे आ जाएगा, वो स्पेसिफिक पॉइंट पे जिस पे आप ढूंढ करके पढ़ना चाहते हैं। तो दोनों एजुकेशन को अगर कंपैरेटिव एनालिसिस करें तो आपका एजुकेशन बेहतर था कि आज के दौर का एजुकेशन बेहतर है, और उन लोगों के बारे में भी डिस्कस कीजिए जो कहते हैं कि एजुकेशन बहुत महँगा हो गया।
मैं उल्टी तरफ से चल रहा हूँ। जो ये लोग कहते हैं कि एजुकेशन महँगा हो गया है, वो बिल्कुल गलत कहते हैं। एजुकेशन में हमारे जो तौर तरीके हैं, जो अनावश्यक खर्चे हैं, वो महँगे हो गए हैं। जो आज हम रात को जो खाना खाने की जगह पहले हम लोग जो पढ़ते थे तो खिचड़ी डाल ली या दाल बनाई, उसमें रोटी बना, आटे बना के डाल लिए, या मेस में एक रुपये बीस पैसे में था। आजकल भी जो मेस होंगे लखनऊ में ही तो तीस चालीस रुपये में खाना मिल जाता होगा एक टाइम। लेकिन हम जा रहे हैं जो नई भी ऑनलाइन बुक करा रहे हैं, उतने एक्सपेंसिव खर्चे कर रहे हैं और क्या नाम ब्रांडेड शूज़ पहन रहे हैं, ब्रांडेड कपड़े पहन रहे हैं, उन चीज़ों में खर्चा हमारा ज़्यादा हो रहा है। और बाकी जो आपने बताया कि आज जो ऑनलाइन सिस्टम है, क्लिक करेंगे हमको हार्वर्ड का भी प्रोफेसर मिल जाएगा, वो भी, तो वो चीज़ें बहुत अच्छी हो गई जो हमारे सामने नहीं होती थी। हमारे लखनऊ यूनिवर्सिटी में टैगोर लाइब्रेरी थी, उसमें हमको बैठना पड़ता था, जाना पड़ता था, किताब ढूंढनी पड़ती थी और कभी-कभी दुर्भाग्य से वही चैप्टर फटा हुआ मिलता था तो हम महसूस के रह जाते थे। आज वो चीज़ नहीं है। अगर हम कुछ करना चाहेंगे तो बिल्कुल आसान है, सस्ता है। बस ये है कि हम अपने ध्यान, अपना खर्चा उतना ही सीमित करें जितना एक घर से पैसा मिल रहा है या स्वयं अर्जित कर रहे हैं, और उसमें ही संतोष करें और बाकी चीज़ें देख के उधर अपना ध्यान विकेंद्रित ना करें। आप इसी के ऊपर सेंट्रलाइज रहें, आप निश्चित रूप से कम खर्चे में, सीमित खर्चे में ही आगे बढ़ जाएँगे। आप उन चीज़ों को जो दिखावे हैं उनसे दूर रहिए और कहीं ना कहीं आपको बहुत जल्दी ही सफलता मिलेगी, लेकिन आपको धैर्य के साथ लक्ष्योन्मुख प्रयास करना पड़ेगा। उसके लिए मैं किसी पे उंगली नहीं उठा रहा हूँ, उसको आदमी को स्वयं अपना एनालिसिस करना चाहिए, आत्मविवेचना करनी चाहिए और उसी आत्मविवेचना के साथ अपने आत्मसम्मान को ध्यान रखते हुए अपने आत्मबल को डेवलप, आत्मबल को डेवलप करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। ईश्वर आपकी जरूर सहायता करेगा अगर आप अपनी सहायता स्वयं कर रहे हैं। अंग्रेजी में लोगों ने कहा God help those who help themselves.
अच्छा, ये बताइए, कुछ लोगों का ये कहना है कि बहुत अच्छे कॉलेज से पढ़ने से अच्छा प्लेसमेंट मिलता है और अच्छी फर्म्स मिलती हैं। जहाँ तक कि वकालत की बात की जाए तो लोगों का ये कहना है कि जो अच्छे कॉलेजेस से पढ़ते हैं उनका अच्छा पैकेज होता है और अच्छे फर्म्स में और अच्छे वकीलों के पास काम करने का अवसर मिलता है। हालांकि मेरा ये मानना है कि जितने सेकंड डिवीजन और थर्ड डिवीजन लोग पास होते हैं ज़्यादातर वो हाई कोर्ट के जजी में है। जैसा कि हाई कोर्ट के अगर वेबसाइट को आप देखें तो सेकंड और थर्ड डिवीजन के ज़्यादातर जजेस आपको हाई कोर्ट में मिल जाएंगे। तो आपका एक्सपीरियंस इस बारे में और आपकी ओपिनियन क्या है कि कॉलेज अच्छा होना चाहिए या आपका एजुकेशन अच्छा होना चाहिए, इसके बारे में आप विस्तृत अपनी राय रखें।
कॉलेज अच्छी वाली एक अफवाह है और कई बार लोग कॉलेज को प्रिफर करते हैं क्योंकि उससे एक उनकी एक लाइन बन जाती है। जैसे राजीव गांधी जी दून स्कूल से पढ़े थे तो उनके जो भी साथी थे उस वक्त के, भले ही वो उस लाइन के लेवल के नहीं थे, वो एक दून दून रिटर्न हो गए हैं, तो उसका एक फर्क पड़ता है। लेकिन हम अगर अपना ध्यान दें तो हाई कोर्ट में जज जुडिशरी में जब मैंने लखनऊ यूनिवर्सिटी से law किया तो law एलएलबी तो तीन साल में हो जाता था और दूसरा ऑप्शन था कि हम पीएचडी करते, तो पीएचडी इनरोल होते ही हम डॉक्टर बोले जाने लगते थे और हम छः साल सात साल पूरी नहीं कर पाते थे। तो जजेस की आज योग्यता पे मैं उंगली नहीं उठाऊंगा, लेकिन अगर ये प्रारंभ से उतने होते, योग्य होते, प्रतिभाशाली होते या उन्होंने उस वक्त प्रयास किया होता तो वो भी टॉप करते या फर्स्ट क्लास आते। लेकिन नहीं, बाद में उन्होंने अपनी सेल्फ स्टडी की होगी, आगे बढ़े होंगे, अपने को तराशा होगा और आज जिस सीट पे बैठे हैं वो उसके काबिल होंगे तभी वो बैठे हैं। हैं, मैं उनके ऊपर उंगली नहीं उठा रहा हूँ, लेकिन हमें ये जरूर कहना चाहिए है नए बच्चों से कि ये ना सोचें कि आप उसके जैसे या उनसे आगे नहीं बढ़ सकते हैं। आपको केवल ध्यान देना होगा और उसी पे केंद्रित रहिए। आपके लिए हर राह आपके लिए आसान होगी, आप आगे बढ़ें। जो भी नया बच्चा आता है वो ध्यान दे। आप
अच्छा, नए बच्चों को इंटर्नशिप की जो ट्रेनिंग होती है बीच बीच में, जैसे एक साल का कोर्स है तो हर छः महीने पे और तीन महीने पे जो इंटर्नशिप कराई जाती है, वो इंटर्नशिप को आप कितना रेलेवेंट और कितना इरेलीवेंट मानते हैं? इंटर्नशिप होना चाहिए और अगर होना चाहिए तो किस लेवल की होना चाहिए, उस पे आपका क्या विचार है?
इंटर्नशिप वाकई में रिलीवेंट है अगर हम उसको इंटर्नशिप की जो भावना है, उद्देश्य है, उस हिसाब से करें।
अब कई बार तो हमने देखा कि लड़के जो नए स्टूडेंट्स हैं, न्यू का इंटर्न हैं, वो आते नहीं हैं, वो आना नहीं चाहते और हम भी सोचते हैं कि एक दिन का इनको सर्टिफिकेट बनाते हैं, तो हम भी अपने लेटर पैड पर उनको सर्टिफिकेट दे देते हैं। अगर आएंगे, ध्यान देंगे और लिखेंगे, देखेंगे और उस फीडबैक को अपने यहाँ सबमिट करेंगे, डेली बेसिस पे या वीकली बेसिस पे, उनके कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में फॉलोअप होगा, तो डेफिनेटली वो यूजफुल होगी। और जो advocate उनको इंटर्न के रूप में रख रहा है उसके लिए भी यूजफुल होगी कि हमें एक अच्छा स्टूडेंट्स मिला, क्योंकि बहुत चीज़ें आज इस एज में हम लोग नहीं जानते हैं जो न्यू कमर्स या नए बच्चे जानते हैं। हम उनकी योग्यता का, उनकी क्षमताओं का और नई टेक्नोलॉजी का लाभ भी उनसे ले सकते हैं। तो आज की तारीख में जो भी हम किसी को सिखा रहे हैं तो हम दोनों लोग सीखते हैं, इंटर्न ही नहीं सीखता, हम भी उससे कुछ सीख रहे हैं। तो ये हमारे लिए फ्रूटफुल होगा और हमारे लिए, समाज के लिए और अंततः नेशन के लिए भी ये चीज़ें सभी अच्छी होंगी, जो हमारे देश का नाम भी रोशन करेंगे और हमारे व्यक्तिगत रूप में भी नाम रोशन करेंगे और हमारा भी नाम होगा कि ये इंटर्न हमारे यहाँ से पास हुआ, हमारे पास मंथली आया, निकला और आज आगे वो सितारा चमक रहा है। क्योंकि गुरु हमेशा चाहता है कि हमारा जो छात्र है, हमारा शिष्य है, वो हमसे आगे बढ़े, तो वो उसका भी सपना साकार होगा और ये इंटर्नशिप की जो संकल्पना है वो उसको मजबूती मिलेगी। बस खाना पूर्ति ना हो, मुख्य उद्देश्य है।
आज हम बात कर रहे थे संजय शुक्ला advocate से, जो 1983 में advocate में रजिस्ट्रेशन था और एक लंबी स्टैंडिंग इनकी क्रिमिनल और सिविल law, खास तौर से बैंकिंग वगैरह में है। और आज ये डिस्कस कर रहे थे कि नए बच्चों को वकालत के फील्ड में कैसे आना चाहिए और वकालत की शुरुआत कैसे आनी चाहिए। आपका क्या व्यू है, वीडियो देख करके कमेंट करें और अगले वीडियो किस पॉइंट पे चाहिए उस पे अगर आप बताएंगे, कमेंट करेंगे तो शुक्ला जी से हम क्वेश्चन करेंगे और शुक्ला जी आपके सामने होंगे। शुक्रिया, thank you.
अवश्य स्वागत।